नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC MAKER के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों हम बात करने जा रहे हैं रेलवे परीक्षा 2018 के लिए Science यानी कि विज्ञान के 20 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में दोस्तों, जो Railway exam में बार बार पूछे जाते हैं। दोस्तों अगर आप Group D ALP Technician की तैयारी करते हैं तो दोस्तों आप हमसे जुड़े रहिए, क्योंकि Group D ALP Technician के लिए मैं डेली मैथ, रीजनिंग और Science की Video अपलोड करता हूँ, जिसकी आपको नोटिफिकेशन मिले। तो दोस्तों आप जुड़े रहेंगे तभी आपको नोटिफिकेशन मिलेगी। दोस्तों हमसे जुड़ने के लिए आप चैनल को जरूर SUBSCRIBE कीजिए और बेल आइकन पर भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको सारे Video की नोटिफिकेशन मिले जो आपके एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आइए दोस्तों देखते हैं 20 अति महत्वपूर्ण प्रश्न जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। दोस्तों आप देख लीजिए यहाँ से क्वेश्चन नंबर 41 से देख लीजिए, 1 से लेकर 40 तक क्वेश्चन मैं पिछले Video में अपलोड कर चुका हूं, उसे आप नहीं देखे हैं तो दोस्तों Video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक दी हुई है, मैथ, Science, रीजनिंग सारे के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी हुई है, आप सारे Video देख लीजिए क्योंकि सारे Video मोस्ट इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से। तो देखिए दोस्तों आपका पहला क्वेश्चन कह रहा है 41 नंबर जो है, सबसे छोटी कोशिका होती है, तो बहुत बार पेपर में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, सबसे छोटी कोशिका होती है कौन सी, तो माइकोप्लाज्मा। क्या होती है? माइकोप्लाज्मा। नाम याद रखेंगे, बहुत बार पेपर में पूछा जा चुका है, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन देख लीजिए 42 नंबर का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार ये भी पेपर में पूछा गया है, लाल रक्त कणिका, ठीक है, लाल रक्त कणिका का जीवन काल कितना होता है, तो 120 दिन। कितना दिन होता है लाल रक्त कणिका का, तो 120 दिन। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे भी याद रखेंगे। नेक्स्ट दोस्तों देख लीजिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, आत्मघाती थैलियों के नाम से जाना जाने वाला है, ठीक है, जाना जाता है, ठीक है, आत्मघाती थैलियों के नाम से जाना जाता है कौन सा, तो लाइसोसोम। लाइसोसोम को हम आत्मघाती थैलियों के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, एक समान कोशिका से मिलकर बनी संरचना कहलाती है, तो वो ऊतक कहलाता है। क्या कहलाता है? एक समान कोशिका से मिलकर बनी संरचना ऊतक कहलाता है। नेक्स्ट देख लीजिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, नमक का अणुसूत्र है, तो नमक का अणुसूत्र NaCl होता है। क्या होता है? NaCl, ठीक है, याद रखेंगे, ये भी पेपर में पूछा जाता है। नेक्स्ट देख लीजिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, जल का बर्फ में बदलना परिवर्तन है, तो भौतिक परिवर्तन है। जल का बर्फ में बदलना भौतिक परिवर्तन, ना कि रासायनिक परिवर्तन, ठीक है, भौतिक परिवर्तन याद रखेंगे अभी। नेक्स्ट देख लीजिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पीयूष ग्रंथि को नियंत्रित करने वाली ग्रंथि है, ठीक है, तो हाइपोथैलेमस। क्या कहते हैं पीयूष ग्रंथि को नियंत्रित करने वाली ग्रंथि को, तो हाइपोथैलेमस, इसे भी याद रखेंगे। नेक्स्ट देख लीजिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, पत्तियों में पाया जाने वाला तत्व है, ठीक है, पत्तियों में पाया जाने वाला तत्व है तो मैग्नीशियम। क्या पाया जाता है, तो मैग्नीशियम पत्तियों के पत्तियों में पाया जाता है यह तत्व, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन देख लीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, शरीर में सबसे अधिक अनुपात में पाया जाने वाला खनिज लवण है, तो NaCl, ठीक है, NaCl क्या है, नमक है, ठीक है ये। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन देख लीजिए 50 नंबर क्वेश्चन, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, थायरॉक्सिन की कमी से होने वाला रोग है, तो घेंघा रोग होता है, ठीक है, नमक के यानी कि आयोडीन के कारण भी घेघा रोग होता है, उसी को कहते हैं थायरिक्स, थायरिक्सिन के कमी से भी क्या होता है, घेघा रोग होता है। दोनों याद रखेंगे दोस्तों, ये क्वेश्चन में आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन देख लीजिए, 51 नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक लाल फूल को नीले प्रकाश में देखा जाए तो वह यह दिखेगा, तो काला दिखेगा। कैसा दिखेगा? अगर जो रेड कलर का फूल है और नीले कलर का उस पर लाइट जला दे, ठीक है, तो यानी कैसे वो दिखने लगेगा, काला दिखने लगेगा, ठीक है। ये भी याद रखेंगे, ये भी पेपर में पूछा जाता है। कभी कभी पेपर में ऐसे पूछ दिया जाता है कि रेड कलर के फूल को हम नीले चश्मे लगा के देखें तो कैसा दिखेगा, तो वही चीज़ हो गई बात, काला दिखेगा, ठीक है, ऐसे याद रखेंगे। 52 नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, पादप कोशिका की कोशिका भित्ति बनी होती है तो सेल्यूलोज की। किसकी बनी होती है? सेल्यूलोज की। इसे भी याद रखेंगे, ये भी पेपर में पूछा जाता है। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कौन सी ग्रंथि अंतःस्रावी व बाह्यस्रावी दोनों प्रकार की होती है? तो ये आपका आंसर हो जाएगा अग्नाशय ग्रंथि। कौन सा? अग्नाशय ग्रंथि, इसे भी याद रखेंगे। नेक्स्ट देख लीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाथी में बाहर और, ठीक है, हाथी में बाहर की ओर निकले दांत किस प्रकार के होते हैं? देखते होंगे हाथी के दो दांत बाहर की तरफ निकले होते हैं तो उसे कृंतक दंत बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कृंतक दंत, ये भी पेपर में पूछा जाता है। नेक्स्ट देख लीजिए 55 नंबर क्वेश्चन, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पाचक एंजाइम नहीं होते हैं, कि कहाँ नहीं होते हैं? तो पित्त रस में नहीं होते। कहाँ नहीं होते हैं? पित्त रस में नहीं होते हैं, ये भी याद रखेंगे। नेक्स्ट देख लीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रथम कोशिका की उत्पत्ति किस स्थान पर हुई? तो जल में हुई। कहाँ हुई? जल में हुई प्रथम कोशिका की उत्पत्ति। नेक्स्ट देख लीजिए, कोशिका का शक्ति गृह कहा जाता है, कोशिका का शक्ति गृह कहा जाता है माइटोकॉन्ड्रिया को, ठीक है, यानी कि शक्ति गृह का मतलब है पावर हाउस, ठीक है, यानी कि शक्ति गृह बोल भी सकते हैं, ठीक है। कोशिका की शक्ति गृह किसे कहा जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया। अगर जो पावर हाउस भी बोले तो माइटोकॉन्ड्रिया ही आप याद रखेंगे, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पेपर में पूछा गया है, इसलिए आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट देख लीजिए 58 नंबर का क्वेश्चन, लाइसोसोम की खोज किसने की? ठीक है, लाइसोसोम की खोज किसने की? तो डी ड्यूबे ने। किसने की थी? डी ड्यूबे ने, ठीक है। नेक्स्ट देख लीजिए, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्राणी में सबसे लंबी कोशिका है तो तंत्रिका कोशिका। क्या होता है? तंत्रिका कोशिका। 60 नंबर दोस्तों क्वेश्चन देख लीजिए, कोशिका की खोज किसने की? तो रॉबर्ट हुक ने। किसने की थी? तो रॉबर्ट हुक ने। दोस्तों इसमें और भी क्वेश्चन है, उसको मैं आपको अगले पार्ट में करा दूंगा। दोस्तों ये क्वेश्चन आपको अच्छे लगे हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको मैथ रीजनिंग साइंस की डेली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।